किसी गांव में एक रहस्यमयी और अनोखी कहानी थी। गांव के पास ही एक पुराने हवेली में एक विचित्र बुराई की असली धरोहर छिपी थी। लोग कहते थे कि हवेली में एक गुप्त खजाना छिपा है, लेकिन कोई भी उसे नहीं ढूंढ पाया था। वीर, गांव का एक नौजवान, हवेली की खोज में निकला। वह अपने दोस्तों के साथ उस हवेली में घुसे। पहली बार में ही उन्हें एक पुरानी पुस्तक मिली, जिसमें एक चार्ट और कुछ रहस्यमय संकेत थे। उनकी खोज में वे उस चार्ट को सुलझाने लगे। राज, एक उन्हें देखा गया संतान, ने उन्हें एक अनोखी कहानी सुनाई थी, जिसमें एक पुरानी महल में छिपे खजाने के बारे में था। चार्ट उन्हें उस महल की दिशा दिखाने लगा। धीरे धीरे वे रहस्यमयी बंद दरवाजे, छिपी हुई गुप्त रूप से सजीव चीजें और अनजाने चैन से भरी कमरे की ओर बढ़ते गए। एक रात उन्होंने रहस्यमयी कमरे में जाकर खजाने की तलाश की। उन्हें एक पुरानी बूटी मिली, जिसमें एक खास पत्ती थी। वे उसे उठाने के बाद बाहर निकले और बूटी को जलाने के लिए वहां एक आग बनाने लगे। जैसे ही बूटी को जलाया गया, हवेली में गहरी आवाज गूंजने लगी। सब कुछ एक अद्भुत प्रकाश में लिपट गया। चारों ओर रोशनी की झलकें थीं और उनके आसपास चमकते हुए रूपों की भीड़ थी। वीर ने समझा कि यह रूप वो गहरी खोज कर रहे थे जो हवेली में छिपी थी। बूटी जलते ही उस खजाने की राजकुल्हाड़ी से बाहर निकल आया। यह खजाना वहीं था, एक पुरानी महल में छिपी हुई सच्चाई और समृद्धि। इस रहस्यमयी कहानी ने सबको एक सच्चाई सिखाई कि असली धन और समृद्धि हमारे अंदर होती है। उसे खोजने के लिए हमें बाहर नहीं, अपने भीतर की खोज करनी चाहिए।